नई सोच, सही दिशा की प्रस्तुति।
नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो वज्झायाणं नमो लोये सव्वसाहुणं। एसो पंचय नमुक्कारो सव्वपावपणासनो मंगलानं च सव्वेसिं परमं हवै मंगलम। जिंदगी बहुत छोटी है, कभी भी आपकी और मेरी रवानगी हो जाएगी। कोरोना के कारण हो या किसी और वजह से हो, किसी निमित्त से हो, जिंदगी की उम्र यानी आयुष्य हमारा धीरे धीरे कम होता जा रहा है। हमने कमाने के लिए बहुत कमा लिया, खूब हमारा नाम भी हो गया, खूब हमने जी लिया, अपने घर के समाज के कई काम हमने कर लिए। अब हमारे पास में बहुत बड़ा काम करने के लिए है और वो है जैन धर्म की सेवा करना, उसे जन जन तक पहुंचाना, शाकाहार का बहुत व्यापक मात्रा में प्रसार प्रचार करना, जैन धर्म के सभी चारों फिरकों को, सभी अलग अलग संप्रदायों को आपस में जोड़ना और जोड़ने के लिए सद्भावना का विकास करना। आज मैं महसूस करता हूं कि हमारा आपसी सद्भाव बहुत कम है। हम मात्र तख्त पर एक होते हैं, वक्त पर एक नहीं होते। हम मिलते जरूर हैं, हम भाषण देते हैं, हम बातें करते हैं, हम एक दूसरे संप्रदाय के साधु साध्वी भी मिलते हैं, लेकिन अभी भी हमारे मन बटे हुए हैं। एकता के लिए, प्रेम के लिए, भाईचारे के लिए, मिलकर आगे बढ़ने के लिए, संघर्ष करने के लिए, दुश्मनों का, शत्रुओं का सामना करने के लिए, अपने धर्म को, अपने संप्रदाय को, अपनी मान्यता को, भगवान महावीर को जिंदा रखने के लिए सबसे पहली आवश्यकता होती है हम सब मन से एक बने। संवत्सरी तो बाद में होनी होगी तो एक हो जाएगी, लेकिन सबसे पहले हमारी मानसिक एकता चाहिए, वो मात्र शाब्दिक नहीं होनी चाहिए। मैं कितनी भी एकता पर भाषण दे दूं, मेरी तरह दूसरे भी आचार्य भगवंत एकता पर कितनी ही बातें कर दें, कोई एकता पर कविता बना दें, कोई एकता पर कोई निबंध लिख दें, आर्टिकल लिख दें, एकता के लिए कार्यक्रम हो जाए, इससे एकता नहीं हो जाएगी। एकता सबसे पहले मन में होनी चाहिए कि हमको एक होना है। बंधुओं, सबसे पहले दो शब्दों का चिंतन मनन करते हैं। एक है एक्शन, दूसरा है विजन। विजन का मतलब है हमारा नजरिया, हमारा दृष्टिकोण। एक्शन का मतलब है हमारी सक्रियता, हमारी गतिविधियां, हमारी अपनी मेहनत, हमारा अपना प्रयास, हमारा पुरुषार्थ। हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अच्छा पुरुषार्थ करते हैं, अच्छे पुरुषार्थ में विश्वास करते हैं, हम मेहनत करते हैं, हम नाना प्रकार की संस्थाएं बनाते हैं, अलग अलग प्रकार के आयोजन करते हैं, उसके लिए पैसे खर्च करते हैं, समय समय पर साधु साध्वी जी भगवंतों का मार्गदर्शन लेते हैं, छोटे मोटे भगवान महावीर के सिद्धांतों के प्रसार प्रचार के लिए कार्यक्रम करते रहते हैं। कभी जीव दया का पालन करते हैं, कभी गरीबों को अन्न दान देते हैं, कपड़ों का दान देते हैं, मंदिर, उपाश्रय, स्थानक, तेरापंथ भवन इत्यादि बनाते हैं, श्वेतांबर, दिगंबर, स्थानकवासी, तेरापंथी अपने अपने तौर तरीकों से काफी कुछ काम करते हैं। यानी हमारी मेहनत तो बहुत है, हमारा पुरुषार्थ बहुत है, हमारा प्रयास कम नहीं है, हमारी कोशिश में कोई कमी नहीं है, लेकिन साथ में हमारे पास में उस कोशिश के अनुसार, उस प्रयास के अनुसार, उस मेहनत के अनुसार, उस पुरुषार्थ के अनुरूप विजन होना चाहिए, दृष्टिकोण होना चाहिए, वैसा नजरिया होना चाहिए, दूर तक देखने का एक अंदाज होना चाहिए। आंखों से दिखता है, कितना दिखता है, एक सीमा तक दिखता है, लेकिन मन से बहुत दूर तक हम देख सकते हैं। जो आंखों से नहीं दिखाई देता वो भी देखने की कला हमें तैयार करनी पड़े, या जिनके पास में आंखों के अतिरिक्त देखने की क्षमता, देखने की कला, भविष्य को परखने की स्थिति आ गई है, उनका सुनना पड़े और उनके मार्गदर्शन में आगे बढ़ना पड़े। यानी पुरुषार्थ के अनुरूप विजन चाहिए, पुरुषार्थ के अनुरूप दृष्टिकोण चाहिए, वैसी हमारी सोच चाहिए। बहुत लोगों के पास में विजन है, दृष्टिकोण है, गजब की उनके पास में सपने हैं, जैन धर्म कहीं से कहीं तक पहुंच सकता है, ऐसी गजब की उनके पास में विधा है, लेकिन उनकी बहुत चलती नहीं, वे बहुत पुरुषार्थी नहीं, उनका कहीं क्रियान्वयन होता नहीं। यानी जिनके पास एक्शन है उनके पास विजन नहीं है, जिनके पास विजन है उनके पास एक्शन नहीं है। अकेला एक्शन हो तो वो मात्र कसरत है, मेहनत है, उठ बैठ करने जैसे, दंड बैठक लगाने जैसी प्रक्रिया है। अकेला विजन हो तो वो ख्वाब है, सपना है, वो ख्याल है, वो साकार बनेंगे, स्वप्न सिद्ध होंगे ये जरूरी नहीं, लेकिन एक्शन और विजन अगर मिल जाते हैं तो वो हमारा भविष्य है, वो उज्ज्वलता है, वही हमारे लिए आवश्यक है। तो हमारी कोशिश हो कि हम एक्शन और विजन को मिलाएं, थोड़ी हम उदार बने। दुख लगेगा सुनकर फिर भी कह देता हूं, माफी मांग कर कहता हूं, मिच्छामि दुक्कड़म बोल कर कहता हूं, सबसे क्षमा याचना करके कहता हूं, किसी के प्रति दुर्भाव से नहीं भरा हूं, किसी को सुनाना नहीं है, किसी को दुख नहीं पहुंचाना है, किसी के लिए जानबूझकर बोल रहा हूं ऐसी बात नहीं है, लेकिन यह हकीकत है कि जैन समाज की एकता में सबसे बड़ी अगर कोई बाधा है तो वो जैन साधु साध्वी जी भगवंत है। श्रावक श्राविका तो फिर अपने आप एक हो जाएंगे या नजदीक आ जाएंगे, चुपचाप मिल बैठ करके आगे बढ़ जाएंगे। सबसे बड़ी तैयारी साधु साध्वियों को करनी है। आज साधु साध्वी जी भगवान भले ही कितने ही उपदेश देते हो, मेरी तरह कितने ही व्याख्यान देते हो, कितने ही यूट्यूब पर, फेसबुक पर, जूम पर आकर के ऑनलाइन सब बातें कर रहे हो, या फिर लिखते हो, या अपने अपने स्थानों पर प्रवचन देते हो, ये चीजें बार बार उभर उभर करके आ रही है और महसूस हो रही है कि जैन साधु साध्वियों के मन में, मस्तिष्क में, उनकी मानसिकता में एकता का अभाव है। हम सभी लोग अपने अपने संप्रदायों की, अपने अपने पंथों की बात करना चाहते हैं। हम सभी लोग अपने अपने संप्रदायों, पंथों को, मान्यताओं को, अपने अपने समुदायों को, अपनी अपनी ही विचारधारा को परिपुष्ट करना चाहते हैं। हमारे नजर के सामने भगवान महावीर और उनकी विचारधारा सुस्पष्ट नहीं है। हम मात्र लेने के लिए कभी कभी Mahaveer Bhagwan का नाम लेते हैं, ओम ह्रीं अर्हम श्री महावीर स्वामी ने नमः बोलते हैं। भगवान महावीर स्वामी की जय हो, अहिंसा परमो धर्म की जय हो, इसके बहुत बड़े उद्घोष गुंजायमान करते हैं। समय समय पर महावीर जन्म कल्याणक, महावीर जयंती या अक्षय तृतीया या कार्तिक पूर्णिमा या चतुर्मासी चतुर्दशी या फिर उसके बाद में क्षमापना सामूहिक, ऐसे छोटे बड़े आयोजन करते हैं। विश्व भर के जैन समाज की बात कर रहा हूं, सार्वजनिक बात कर रहा हूं, उसमें मैं भी सम्मिलित हूं। अगर साधु साध्वियों की बात आती है तो मैं भी उतना ही गुनहगार हूं, क्योंकि मैं भी एक मूर्ति पूजक संप्रदाय का आचार्य हूं। तो सबका दायित्व बनता है, उस प्रकार मेरा भी दायित्व बनता है। लेकिन ईमानदारी पूर्वक भगवान महावीर की, मेरे गुरुदेव की और मेरे जन्मदाता माता पिता की कसम खा करके कहता हूं कि मेरे में अगर सद्भावना थोड़ी बहुत कम है, या मेरे में अगर कहीं सांप्रदायिकता है, समुदायवादिता है, या मेरा अपना मत पंथ का आग्रह है, तो मुश्किल से वो 5 या 10% है, इससे अधिक नहीं है। मैं उसे भी दूर करने का प्रयत्न करता हूं। मेरी कोशिश है कि हम संप्रदायों का आग्रह ना करें, हम समुदायों का आग्रह ना करें, हम अपने अपने मिले हुए संप्रदाय में, पंथ में, मान्यता में जिएं, उन आचार विचार को पालें, उसके अनुसार हम विधि करें, क्रिया करें, लेकिन हम कोशिश करें कि हम दूसरों के प्रति सहिष्णु रहें, हम सबके प्रति दिल के दरवाजे खोलें, हम सबको अपनाएं। आचार विचार की बातों को लेकर के दूसरों के लिए दरवाजे बंद न करें। पंथ या मान्यता, हम अच्छे और दूसरे गए गुजरे, हम बेहतर और दूसरे सामान्य, हम बहुत बड़े और दूसरे छोटे, हम कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और दूसरे एकदम नॉर्मल, इस प्रकार की मान्यता न रखी जाए। और ये भी ना सोचा जाए कि दिगंबर समाज की जय हो या श्वेतांबर की जय हो, स्थानकवासी की जय हो या तेरापंथी की जय हो, कौन आगे बढ़े ये महत्वपूर्ण नहीं। महत्वपूर्ण ये है कि जैन धर्म आगे बढ़ना चाहिए, जैन समाज आगे बढ़ना चाहिए, जिन शासन आगे बढ़ना चाहिए, चारों तरफ चारों दिशा में जिन शासन की जय जयकार होनी चाहिए, उसका योगक्षेम होना चाहिए। अगर हम दिगंबर पंथ की जय जयकार करते हैं तो वो जैन धर्म की जय जयकार नहीं हुई। अगर हम श्वेतांबर पंथ की जय जयकार करते हैं तो वो भी पूरे जैन समाज की जय जयकार नहीं हुई। अगर हम स्थानकवासी या तेरापंथी अपने संप्रदाय अपने पंथ की जय जयकार करते हैं तो वो भी समग्र जैन समाज की जय जयकार नहीं हुई। यानी हम घालमेल करते हैं, हम दूध में पानी, पानी में दूध, कभी कभी दूध में शक्कर और कभी कभी दूध में नमक डालते हैं। हमारे तौर तरीके शुद्ध नहीं हैं। धर्म, धर्म की विधान, धर्म के सिद्धांत, धर्म की बातें व्यक्तिगत आराधना के लिए होती हैं। मैं मुपत्ति हाथ में रखकर सामायिक करूं, कोई मुपत्ति बांधकर सामायिक करें, किसी की मुपत्ति लंबी हो, किसी की मुपत्ति चौड़ी हो, कोई नग्न रह करके दिगंबरत्व के तौर पर जिए और इस प्रकार जीवन आगे बढ़ाएं, ये सब अपनी अपनी सांप्रदायिक मान्यताएं हैं, अपनी अपनी व्यक्तिगत सामुदायिक परंपराएं हैं। सबकी समाचारी में अंतर हो सकता है, सबके अपने विधानों में, अपनी मान्यताओं में, परंपरा से मिले हुए उनके तौर तरीकों में फर्क हो सकता है। कोई लाल पात्रों का उपयोग करे, कोई काले पात्रों का उपयोग करे, कोई सफेद पात्र ले, कोई करपात्री बने, हाथ में ही खाएं, ये सब हो सकता है। किसी का रजोरण ऐसा हो, किसी का बहुत लंबा हो, किसी का चौड़ा हो, किसी के मोर पिच हो, कोई अलग प्रकार से कपड़े पहनते हो, दूसरे अलग प्रकार से कपड़े पहनते हो, ये सब मोक्ष के लिए आवश्यक तत्व नहीं है।
जिन शासन के जय जयकार के लिए और मोक्ष के लिए तो आवश्यक तत्व है हमारे राग द्वेष कम हो, हमारी आपसी मैत्री बढ़े, हमारी प्रीति बढ़े, हमारा सद्भाव बढ़े, हम सब एक दूसरे के नजदीक आएं। इसके लिए क्या करना चाहिए? समझो कोई कहते हैं, कोई माइक में बोलते हैं, कोई मोबाइल का प्रत्यक्ष परोक्ष उपयोग करते हैं, कोई व्हील चेयर में चलते हैं, कोई डोली में यात्रा करते हैं, कोई श्वेतांबर हैं, कोई दिगंबर हैं, कोई स्थानकवासी हैं, कोई तेरापंथी हैं, कोई थोड़े मेले कपड़े पहनते हैं, कोई उजले कपड़े पहनते हैं, कोई अलग तरीके से बोलते हैं, कोई अलग तरीके से रहते हैं। ये सब व्यक्तिगत बातें हैं, लेकिन जो भी भगवान महावीर का नाम लेते हों, भगवान महावीर की विचारधारा के हों, भगवान महावीर के सिद्धांतों के मूल गुणों के खिलाफ ना हो, मूल सिद्धांतों के खिलाफ ना हो, जो भगवान महावीर के मूल सिद्धांतों का प्रसार प्रचार करते हो या उनको लेकर चलते हो, जिनको भगवान महावीर के मूलभूत पंच महाव्रत में, नव तत्वों में, कार्मिक फिलोसॉफी में, अनेकांतवाद में, इन सब में आस्था हो और इनके अनुसार जीते हो, जो अहिंसा में, करुणा में विश्वास करते हो, जो शाकाहारी जीवन शैली जीते हो, वे सभी हमारे लिए समान तरीके से आदरणीय होने चाहिए। वहां भेदभाव नहीं होना चाहिए, वहां तेरा मेरा नहीं होना चाहिए। आज तो कैसा है, सम्यक दर्शन की बात करें और मिथ्या दर्शन की बात करें, यानी सम्यक्त्व की और मिथ्यात्व की बात करें, तो हमारे जैन धर्म के सभी साधु साध्वियों ने अरस परस ही सम्यक दर्शन को बांट लिया है, मिथ्या दर्शन का भी निर्धारण कर लिया है। हम ही नक्की करते हैं कि सम्यक दृष्टि कौन और मिथ्या दृष्टि कौन, सम्यक दर्शनी कौन और मिथ्या दर्शनी कौन, कौन है समकीति और कौन है मिथ्यात्वी, कौन जाएगा स्वर्ग में, कौन जाएगा नरक में, किसका होगा मोक्ष और कौन है गया गुजरा। हकीकत में सम्यक दर्शन और मिथ्या दर्शन की बातें तो जैन और दूसरे दर्शनों के बीच में थी, महावीर की विचारधारा और दूसरों की विचारधारा के बीच में थी। इसलिए सम हो, समवेद हो, अनुकंपा हो, आस्तिकता हो या इस प्रकार की सब मान्यताएं हो, इन सब सम्यक दर्शन के गुणों को, लक्षणों को लेकर के हमको शांतिपूर्वक जीना था। अगर कोई साधु माइक का उपयोग करता है और कोई अगर नहीं करता है तो नहीं करता है, उसको इस बात की चिंता नहीं करनी चाहिए कि कौन माइक का उपयोग कर रहा है। जो कर रहा है वो जाने, मुझे नहीं करना है, मैं जानूं। कोई एक समय खाता है, कोई तीन समय आहार करता है, तो एक समय खाने वाला ये ना सोचे कि वो तीन समय क्यों आहार कर रहा है। कोई कपड़े पहनता है और कोई कपड़े नहीं पहनता है, कोई दिगंबरत्व में विश्वास करते हैं, कोई श्वेतांबरत्व में विश्वास करते हैं, तो ये नक्की क्यों किया जाए कि श्वेतांबर सही है कि दिगंबर सही है। अब विवाद का समय नहीं, अब निर्णायक मोड़ पर जाने का समय है। कोई कोर्ट, कोई जूरी, कोई भी आधुनिक व्यक्ति, कोई शक्ति, कोई सामर्थ्य ये तय नहीं कर सकता, ये नहीं बतला सकता, ये दावा नहीं कर सकता कि इन सब संप्रदायों में सही कौन है और गलत कौन है, कौन मोक्ष में जाएगा, कौन स्वर्ग में जाएगा, कौन तिर्यंच बनेगा, कौन नरक में जाएगा, कौन साधु 24 कैरेट साधु है, कौन साधु 20 कैरेट साधु है, कौन साधु 14 कैरेट साधु है और कौन साधु शैतान है। ये नक्की करने के लिए हमारे पास कोई मशीन नहीं।
किसी प्रकार की ऐसी किताबें नहीं, ग्रंथ नहीं, क्योंकि श्वेतांबरों के ग्रंथ कहते हैं कि दिगंबर गलत हैं, दिगंबरों के ग्रंथ कहते हैं कि श्वेतांबर गलत हैं। स्थानकवासी तेरापंथी की मान्यता कहती है कि मूर्ति पूजक गलत हैं, मूर्ति पूजकों की मान्यता कहती है कि ये अमूर्ति पूजक गलत हैं। तीन थुई कहती है कि चार थुई वाले गलत हैं, चार थुई कहती है कि तीन थुई वाले गलत हैं। खरतरगच्छ वाले कहते हैं कि हम सही हैं, तपागच्छ वाले दावा करते हैं कि हम सही हैं, पायचंद गच्छ वाले कहते हैं कि हम खरे हैं, तो अचल गच्छ वाले कहते हैं कि हम खरे हैं। उसी प्रकार ओसवाल कहते हैं कि हम बड़े हैं, हम सही हैं, हम शुभ्र हैं, हम पुराने हैं। पोरवाल कहते हैं कि नहीं, हम सही हैं, हम शुभ्र हैं, हम ही बड़े हैं और हम ही असली हैं। अब इन सब का निर्धारण कैसे किया जाए? या तो एक दूसरे मिलकर के एक दूसरे का माथा फोड़ें, एक दूसरे के कर्म फोड़ें, लड़ते जाएं, पाप बांधते जाएं, राग द्वेष करते जाएं और यूं ही बदनाम होते जाएं, जैन धर्म को पीछे धकेलते जाएं, महावीर को खत्म करते जाएं, समाप्त करते जाएं। अपनी सारी शक्ति, अपनी मति, अपनी भक्ति, अपना सामर्थ्य, अपना पैसा, अपनी बुद्धि सब विवादों में, विनाश में, इन सब में लगा दें। और दूसरा रास्ता है हम पॉजिटिव सोचें, सकारात्मक चिंतन मनन करें। मैं भी सही हो सकता हूं, दूसरे भी सही हो सकते हैं। स्यादवाद का परिचय दें। जो कोई भी आत्मा अपने अपने सामर्थ्य से, अपनी अपनी मान्यता से, अपनी अपनी परंपरा से जैन धर्म के मार्ग पर आगे बढ़ रही है, उन सबको मेरे नमस्कार हो, उन सबको मैं स्वीकार करता हूं। मेरी मान्यता वो मेरी पक्की मान्यता, मेरा संप्रदाय वो मेरा संप्रदाय, मेरी अपनी परंपरा वो मेरी अपनी परंपरा। लेकिन दूसरी परंपराओं का मैं विरोध ना करूं, दूसरे संप्रदायों के बारे में ऐसा वैसा ना बोलूं, दूसरों को मैं सामान्य ना समझूं, सबके साथ बैठूं, सबको साथ में लूं, सबका साथ सबका विकास, सबके साथ में चलूं, किसी के साथ में कोई अवरोध खड़े ना करूं। क्योंकि नमोकार महामंत्र नमो अरिहंताणम से नमो लोये सर्वसाउणम तक सबको एक समान तरीके से मिला है, सब उसको मानते हैं। अब नमो अरिहंताणम बोलें, नमो अरिहंताणम बोलें, नमो अरुहंताणम बोलें, नमो अरहंताणम बोलें। आगमों में ये सब प्रकार की चीजें आती हैं। कोई किसी प्रकार से जिए, कोई किसी प्रकार से जिए, कोई चौथ को संवत्सरी करें, कोई पंचमी को संवत्सरी करें, और कोई चतुर्दशी के दिन, अनंत चतुर्दशी के दिन संवत्सरी का यानी कि वो दशलक्षणी पर्व का आखिरी दिन मनाएं। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है? चौथ को संवत्सरी करें और पवित्र न रहें, राग द्वेष करें, या पंचमी को संवत्सरी करें, पवित्र न रहें और राग द्वेष करें, या अनंत चतुर्दशी के दिन बहुत बाजे गाजे के साथ में दशलक्षणा पर्व का समापन करें लेकिन पावन न रहें, राग द्वेष करें। तो कैसे ये नक्की होगा कि कौन धार्मिक है, कैसे नक्की होगा कि कौन अधार्मिक है? इसीलिए सबसे पहले धर्म और संप्रदाय के बीच की व्यवस्थाओं को अलग अलग करना होगा। संप्रदाय व्यवस्था है, संप्रदाय व्यक्तिगत मान्यता है, संप्रदाय सामूहिक मान्यता नहीं है। संप्रदाय कुछ लोगों की, कुछ परिवारों की, कुछ व्यक्तियों की, कुछ समाजों की, कुछ साधुओं की मान्यता है। वो जो मान्यता है उसके हिसाब से करें। खरे और खोटे की बातें अभी ना करें। जो आपको मिला है, जो ठीक लगता है उसमें आचरण करें और आगे बढ़ें। कहीं ऐसा ना हो जाए कि संप्रदायों के आपसी वैमनस्य के बीच में, धर्म के नाम पर, जिन शासन के नाम पर भीतर भीतर लड़ते हुए बहुत बड़ी मात्रा में हम युवा पीढ़ी को खो रहे हैं। युवा पीढ़ी हमसे दूर जा रही है। जिनको विवाद पसंद नहीं, वैमनस्य पसंद नहीं, झगड़े पसंद नहीं, तू तू मैं मैं पसंद नहीं, मारपीट पसंद नहीं, हा हल्ला पसंद नहीं, गाली गलौज पसंद नहीं, जो शांति चाहते हैं, प्रेम चाहते हैं, नन्ही सी जिंदगी सुकून के साथ में बिताना चाहते हैं, वे लोग इन संप्रदायों के विवादों से दूर रहना चाहते हैं। इसीलिए वे उपाश्रय में, स्थानक में, तेरापंथ भवन में, दिगंबर में, श्वेतांबर में, स्थानकवासी में, तेरापंथी में कम आते हैं। रुचि कम है, उनकी मानसिकता कम है। ऐसे लोग कई दफा अन्य गुरुओं को सुन लेते हैं, इतर समाज को सुन लेते हैं, अन्य धर्माचार्यों को, पीरों को, फकीरों को, या फिर अलग अलग वक्ताओं को, मोटिवेशनल स्पीकरों को मानते हैं, सुनते हैं। कोई ईसाइयत को सुनता है, कोई हिंदुज्म को सुनता है, कोई सिखों को सुनता है, कोई इन गुरु को, कोई उन गुरु को सुनता है। सुन सुन करके उनके भी भक्त बनते हैं। ये तो नुकसान हो रहा जैन धर्म का। इससे तो जिन शासन बेहतर था। महावीर के सिद्धांत अकाट्य हैं, वो कालजयी हैं, वो शाश्वत हैं, वो लाजवाब हैं, वो समग्र विश्व की शांति करने में और उसको आगे बढ़ाने में समर्थ हैं। उनकी बातें ही ऐसी हैं। महावीर के लॉजिक ऐसे हैं क्योंकि महावीर व्यक्ति पर नहीं ठहरे, महावीर संप्रदायों की बातें नहीं किए, महावीर ने इधर उधर की बातें नहीं की। महावीर की बात का मुख्य केंद्र बिंदु था राग द्वेष को कम करना, मोह माया को कम करना, कूड़ कपट को कम करना, लोभ लालसा को कम करना, ईर्ष्या जलन न रखना। आज मैं महसूस करता हूं साधु साध्वियों में भी आपस में ईर्ष्या है, श्रावक श्राविकाओं में भी है, ये बढ़ती जा रही। साधु साध्वी भी एक दूसरे की प्रगति को देख करके जलते हैं, टांग खिंचाई करते हैं। श्रावक श्राविका भी यही करते हैं। जीटो हो, जियो हो, भारत जैन महामंडल हो, और कोई छोटे बड़े श्वेतांबर के, दिगंबर के, स्थानकवासी के, तेरापंथी के संस्थान हो, संघ हो, समुदाय हो, सब जगह पर पिछले 39 सालों में घूमते घूमते भारत में मैंने जैन धर्म की ये रुग्णता देखी, ये बीमारी देखी, ये दुख देखा, ये पीड़ा देखी। मन में यह महसूस करता हूं ये हमारे लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। कभी कभी अकेला बैठे बैठे रो लेता हूं और सोचता हूं सचमुच कैसे काल में अपना जन्म हुआ कि ये संप्रदायों की बातों को लेकर, संघों को लेकर, पदों को लेकर, मान्यताओं को लेकर हमारे बीच में कितने विवाद हैं। सच कहूं जैन समाज में साधु साध्वियों में और श्रावक श्राविकाओं में पदों की लालसा बहुत है, मान सम्मान की कामना बहुत है, सबको बड़ा बनना है, सबको पद चाहिए है, सबको सम्मान चाहिए है, सबको स्टेज चाहिए है, सबको बोलने को चाहिए है।